ये गाइस वेलकम टू था सैरी किचन में आपका स्वागत है तो हम बनाने जा रहे हैं बेसन के लड़ू खाने में बहुत स्वाधिस्टे है और बनाना भी बहुत इजी है आप एक बार जरूर तराई करें इसमें बेसन हम लिए है और गी लिए है अगर पाव किलो बेसन है त पाव किलो घी है तो इसमें तीनों चीज बरोबर ही लगेगा इनका कॉंटिटी बरोबर रहेगा पताएंगे इसका रेस्पी कैसे बनाना है यह है पाव किलो बेसन पाव किलो सक्कर यह हम कराई रख दिये हैं में डालेंगे हम बेसन डालेंगे इसको खलका ब्राउन करना ह सब्सका के नहीं ही रूगट में उसको हम चलाएंगे जब कर तक हलंका ब्राउन नहीं हो चलाएंगे अगे फिर चलाएंगे फिर चल रे तोरे थोरे टालते आता है अब इसको हम चलाते जाएंगे जब तक मेरा सक्कर अच्छे से गल जाएगा यह देखों गैस हमने बंद कर दिया अब इसमें हम घी डालेंगे साचनिक जैसा दम उठ गया है इसमें घी डालेंगे और इसको हम अच्छे से जब तक मेरा ठंडा नहीं हो जाएगा इसको हम चलाते जाएगे क्या जबर्जस्त बनके आता है दोस्तों आप जरूर ट्राइग करें पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए गा लोगों के साथ सेयर कीजिए गा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गा इसको हम चलाते जाना है रुखना नहीं है इसको हम चलाते जाएगे जड़ तक ठंडा हो कि यसी हमें रुहां कि नहीं है उसको चलाते जाना है उसको इतना बहुत हिद्थ 격ात हम डाल देंगे डाल के हमें अच्छे से मिलाना है जरस भी घुल्टिया नहीं है गुटली एद्दम रवे के जैसा हो गया था हम डाल के हम इसको अच्छे से चलाएंगे बहुत इजी है दोस्तों बहुत जट पट से बन जाता है खाने में भी वह स्वाधिस्ट है अच्छे से चला लिया और यह हो गया है तो हम देखो लिट्टू बना रहे हैं अधम बन जाएगा अधम अच्छा तो इसको हम ऐसी सब बना लेंगे देखो सब तैयार हो गया मेरा लिट्टू क्या जबर्जास दिख रहा है खान जैसा अधम लजीज इस्टे हम इस्टे सेफ थाइंक्स पर वाचिंग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग् थाइबれてूओंग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्डबर्च ठाऊभ्णध।